पुतिन के सामने अब यूक्रेइन बड़ी चुनाती नहीं है बल्कि नेटो बन चुका है पुतिन के लिए एक बड़ा अच्छा लेग और यही वज़ा है कि पुतिन ने कह दिया है कि अब उसके टार्गेट पर वो ताकत है जो यूक्रेइन की मादद कर रही है माई ब्रिटेइन के रक्ष्यमंत्राले ने तो बहुत बड़ा दावा किया दावा ये कि रूस को डर है कि क्राइमिया ब्रिज पर अब तक का सबसे बड़ा हमला हो सकता है और फिर इसका असार पूरे यूरोप पर पढ़ सकता है क्राइमिया ब्रिज पर हमला मतलब पुतिन के दिल पर हमला पुतिन के दिमाग पर हमला क्या सितंबर शुरू होते ही रूस को बहुत बड़ा घाव देने की तैयारी में हैं जैलन्स की क्या रूस की फौच के गुरूर को चक्तना चूर करने की तैयारी में हैं जैलन्स की सितंबर के शुरुवाती दिनों में ही पुतिन को वेज़जद करने वाला बड़ा मिशन शुरू हो चुका है क्राइमिया ब्रिज पर वारप द्रोन से हमले की कोशिश योक्रेन की ब्रिज स्ट्राइक से भूस हिल गया है क्राइमिया ब्रिज पर तीन कामिकाजे समुद्री ड्रोन ब्लाँच किया है मौस्को में रक्षा मंत्राले के मताबिक ड्रोन हमले को रूस के काला सागर बेड़े ने नाकाम कर दिया है दावा तो ये भी किया है कि तीन ब्रोन में से एक ब्रोन रूस के गश्तु जहाज को निशाना बनाने में लगा था लेकिन रूस की नौ सेना ने वक्त रहते उसे तबाह कर दिया सबाल है क्या सितंबर के शुरू होते ही जैलन्सकी की सेना ने उस ओपरेशन को शुरू कर दिया है जिसे सीधे पुतिन के दिल पर हमला माना जा रहा है अगर जैलन्सकी की सेना ने इस ओपरेशन को आगे बढ़ाया है तो हो सकता है जो पुतिन ने कभी सोचा भी ना हो दावे के मुताबे क्राइमिया में एक बहुत बड़ा ओपरेशन होने वाला है क्राइमिया पर पुतिन को कर्च ब्रिद्स से भी बड़ा जटका मिलने वाला है क्राइमिया में सबसे बड़े कमांडो आपरीशन के लिए तैयार हो चुके हैं जैलेंस की क्राइमिया वो जगह है जहां 2014 से रूस का कबजा है रूस इसे अपने नक्षे में शामिल कर चुका है जबकि जैलेंस की यसे योकरेन का वो टुकडा मानते हैं जैसे पोतिन ने ताकत के बल पर चीना है लेकिन अब यहां उस योद्ध की आहट साफ साफ सुनाई दे रही है ब्रिटिन के रक्षा मंत्राले ने बहुत बड़ा दावा किया है दावा ये कि रूस ने क्राइमिया ब्रिज पर हमलों को रोकने के लिए सुरक्षा की एक अद्रिश्य दीवार खड़ी की है वो भी समंदर में रूस को डर है कि क्राइमिया ब्रिज पर समंदर के अंदर से हमला हो सकता है नाटो की मदद से यूख्रेन की सेना क्राइनिया ब्रिज पर अंडर वाटर ड्रोन से हमला कर सकती है ब्रेटेन के रक्षा मंत्राले के मुताबिक इस खत्रे से निपटने के लिए रूस की सेना ने समंदर में एक खास तरह की बाड तयार की है जो पंडुबी से लेकर पानी में अंदर से मार करने वाले ड्रोन की राह में रुकावत पैदा करेगा दरसल क्राइमिया पुल से 160 मीटर की दूरी पर रूस ने कई जहाज खड़े कर दिये हैं नैटो देशों से मिले ट्रैंकों से जहलैंस्की का जज़बा इतना बढ़ चुका है कि दावा किया जा रहा है कि यूख रेन क्राइनिया पर भी चड़ाई कर सकता है लेकिन ऐसा दावा है कि अगर जेलेंस्की ने क्राइमिया की ओर देखा तो परमाणू युद्ध तय है समंदर के बीचों बीच बना ये वो पुल है जो आज योकरेन में चल रहे है युद्ध के पीछे कई वजहों में से एक है क्योंकि ये पुल क्राइमिया पर रूस की हकूमत को मजबूत करता है रूस की सेना क्राइमिया के ब्रेज की सुरक्षा बीस तरीके से कर रही है इसमें सेटिलाइट लड़ाको विमार रोन युद्ध पोट टैन गोता खोर मिलिटरी डॉल्फिन रॉकेट लॉंचर हैंड ग्रेनेट और बक्तरबंद गाड़ियों सहत बीस तरीके से इस ब्रेज की सुरक्षा की जा रही है क्राइमिया के सिविक चैंबर के अध्यक्ष अलेक्जेंडर फाम चुक का दावा है कि अगर योग्रेन ने क्राइमिया पर गूच किया तो पुतिन परमाणो बम का बटन दबाने से नहीं हेच केंगे रूस का ये पुल कर्च स्ट्रेट पर बना है जो कि काला सागर को अजो सागर से जोड़ता है रूस के लिए ये ब्रेज बहुत ज्यादा एहम है चुकि पहली बात तो ये कि वो रूस के कबजे वाले योग्रेन के क्राइमिया को रूस के बाकी हिस्से से जोड़ता है दूसरी बात ये कि मौझूदा जंग में कर्च ब्रिज रूस की सेना का सप्लाई रूट है योक्रेन में लड़ रहे रूस के सैनिकों को इसी कर्च ब्रिज के जरीए मदद पहुचाई जाती है और पिछले साथ योक्रेन पर हमला करने के लिए भी रूस ने इस पुल को अपना लॉंच पैड बनाया था क्राइमिया के सिविक चैंबर के अध्यक्ष अलेक्जंडर फामचुक ने सरकारी समचार एजनसी आर आर आई नोवोस्ती को दिये इंटर्व्यू में दावा किया है क्राइमिया पर अगर हमला हुआ तो ये विश्च और विद्वनसक परमाणू युद्ध को बुलावा दे सकता है क्राइमिया के सिविक चैंबर के अध्यक्ष अलेक्जंडर फामचुक के मुधाबिक क्राइमिया को पोतिन किसी भी हालत में अपने हाथ से नहीं जाने देंगे भले ही इसके लिए न्यूक्लियर वार ही क्यों न करना पड़े पुतिन के जख्मों पर नमक छड़कने के लिए जैलन्सकी के रक्षा मंत्रालनी के तजवीरें पोस्ट की है और बताया है कि अब तक रूस के 500 एयर डिफेंस सिस्टम तबाह किये जा चुके हैं अब यहीं पुतिन का गुच्सा एक निर्डायक फैसला कर सकता है इन दो हमलों के बाद अब पुतिन दक्षुनी योग्रेन को लेकर बहुत ज्यादा गंभीर हो चुके हैं क्राइमिया ब्रिज पर लगातार हमलों के बाद अब क्राइमिया के अंदर S-400 का तबाह होना और खेर सौन में रेडार स्टेशन को ही उड़ा देना ऐसे जटके पुतिन बिल्कुल बरदाश्ट नहीं करेंगे और इसके लिया बोहोंने पूरा ठीकरा बाइडन पर फोड़ने का फैसला किया है यानि रूस और अमेरिका की डाइरेक्ट टक्कर किसी भी वक्त हो सकती है इसका सबसे बड़ा एपिसेंटर काला सागर और क्राइमिया का इलाखा बन सकता है रूस ने काला सागर के उपर अमेरिका के विमानों को पहले ही वानिंग दे दी है रूस ने कहा है कि क्राइमिया की सुरक्षा से कोई समझाता नहीं किया जाएगा और जो भी खत्रा होगा, रूस उसे मिटा देगा क्राइमिया को लेकर पोतेन इस वक्त बहुत ज़्यादा जज़बाती हो चुके हैं काला सागर की देहलीज पर वो किसी दूसरे देश के विमान को देखना नहीं चाहते वहीं दावा किया जा रहा है कि रूस पर दबाव बनाने के लिए उसके क्राइमिया नाम के गमजोर नसको दबाने की तैयारी अपने अंतिम पड़ाव पर है इसके प्लान का ट्रेलर जैलन्सकी के दक्षन अभियान के दोरान दिखने भी लगे हैं जैलन्सकी की सेना अब दक्षन की ओर आगे भढ़ने की कोशिश कर रही है दावे के मताबिक योकरेन की सेना ने अजोर सागर तक पहुंचने का लक्ष तैय किया हुआ है योकरेन की सेना चाहती है कि वो योकरेन के दक्षने इलाके से होते हुए अजो सागर तक पहुँचे जो रूस और क्राइमिया को जोडता है यानि अगर योकरेन की सेना रूस के इस जमीनी पकड़ को कमजोर कर देती है तो क्राइमिया पर हमला आसान हो जाएगा इतने दिनों के युद्ध के बाद भी योकरेन के अंदर करीब 1000 किलोमीटर से भी लंबा वार फ्रंट खुला हुआ है जहां दिन राद लड़ाई चल रही है रूस और योकरेन के सैने कामने सामने की जंग लड़ रहे है जब पुतिन ने इस जंग को शुरू किया तो उनका सबसे बड़ा लक्ष था क्राइमिया को रूस की मुक्ष भूमी से जोना यानि क्राइमिया और रूस को जमीनी रास्ते से लिंक कर देना लेकिन एक सचाई ये भी है कि योकरेन की सेना ने रणकशत्र में पुतिन की आर्मी को पीछे धगेला है ऐसे में बड़ा सवाल ये भी है कि पूर्वी और दक्षनी योकरेन पर कबजा बरकरार रखबाना पुतिन के लिए क्या इतना आसान होगा और इससे भी बड़ा सवाल ये कि अगर योकरेन ने अपने ओपरेशन क्राइमिया को शुरू कर दिया तो क्या होगा दावे के मताविक योकरेन ने क्राइमिया को वापस हासल करने के लिए ऐसा ओपरेशन करने की तयारी में है जिसमें 2000 से ज़्यादा कमांडों शामिल होंगे और 20,000 की फौज उनको वैकप देगी चौकाने वाला दावा ये है कि इस ओपरेशन में सिर्फ योपरेन की फौज शामिल नहीं होगी योपरेन का साथ देने के लिए ब्रिटन ने कमरकस लिये और वो इस ओपरेशन को अन्जाम देने के लिए बड़ी भूमिका में शामिल हो गया है ब्रिटन की कमांडों फोर्स इसस यानि स्पेशल एर सर्विस ने योपरेन की 2000 जमानों को तैनात कर दिया है ये 2000 कमांडों उस बड़ी फोर्स का छोटा सा हिस्सा है जो क्राइमिया पर किसी भी वक्त चड़ाई करने के लिए तयार है ये ओपेशन सितंबर में शुरू हो सकता है और कहा जा रहा है कि पहले हमले के बाद अगर कई महीनों तक क्राइमिया में बहुत भीशन जंग हो सकती है जैलन्स की का टारगेट बहुत साफ है और वो ये की योक्रेन क्रिस्मस तर यानि दिसंबर 2023 खत्म होने से पहले पूरे क्राइमिया पर वापिस कबजा करना चाहता है इसके लिए योक्रेन के 2000 कमांडो को दक्षुनी ब्रिटन के डार्ट मूर में ट्रेनिंग दी जा रही है ये जगा लंदन से 275 किलोमीटर पश्यम में है और यहां ऐसे इस योक्रेन की कमांडो फोर्स को बड़े इलाके पर कबजा करने का तरीका बता रही है क्राइमिया के खिलाफ जिस ओपरेशन की तैयारी चल रही है उसमें जमीन के रास्ते हमला करने की ट्रेनिंग हो रही है समंदर के रास्ते अट्रेक करने का तरीका बताया जा रहा है और आस्मान से यानि विमान से कैसे पैराशूट के जरिए उतर कर हमला किया जाए इसका भी पूरा ट्रेनिंग पोर्स शुरू किया जा चुका है बताया जा रहा है कि जैलन्सकी नएं कमांडोस को खुद चुना है उनकी देखरेक में एक एक कमांडो को इस बड़े मिशन के लिए तैयार किया जा रहा है जैलन्सकी के लिए क्राइमिया को जीतना बहुत बड़ा सपना है लेकिन वो जानते हैं कि एक के बाद एक क्राइमिया को लेकर उन्होंने रूस को जटता दे दिया तो इसके बदले वो पूरा डॉन्बास और बखमूद का इंच इंच रूस की फोज से आजाद कर सकते हैं कुल मिलाकर जैलन्सकी क्राइमिया को जीत कर डॉन्बास का सौदा करना चाहते हैं जैलन्सकी को मालूम है कि क्राइमिया पुतिन की कमजोरी है और वो इसे लेकर डील करने को जरूर तयार हो जाएंगे इसमें कोई शक्त नहीं कि जέलंस्की बहुत ज्यादा दबाव में है जेलंस्की बखमूत में लाशों का बहार देख चुके हैं खंदकों में मारे गए अपने फौजी देख चुके हैं यही वज़े है कि जेलंस्की को नैटो से सला मिली है कि वो अब क्राइमिया पर अटक करें, क्राइमिया रूस के हाथ से गया तो पूरा योक्रेन आजाद करवाया जा सकता है। इसलिए जेलंस्की के ओर्डर पर अब 10-20 नहीं, बलकि 2000 कमांडो अपनी जान देने के लिए तयार है। इन सैनिकों को पता है कि युद्ध के मैदान में रूस की सेना योक्रेन की फौच को चुन-चुन कर मार रही है।